Hello everyone, welcome to Prepp IAS। आप सभी का Prepp IAS पे स्वागत है। फ्रेंड्स, UPSC civil service examination target year 2023 की Preparation के लिए Prepp IAS ने daily guidance program लॉन्च किया है और इस प्रोग्राम में हम आपको डेली बेसिस पे टारगेट प्रोवाइड कर रहे हैं और इंश्योर कर रहे हैं कि टाइमली आपका प्रीलिम्स एंड मेंस का syllabus कंप्लीट हो जाए। आज के सेशन में आ, मैं आपको डे एट के टारगेट्स देने वाला हूं। पूरा दिन होगा इनको प्रिपेयर करने के लिए, ओके। एंड फिर नाइट में 10 पीएम पे हमारे टेलीग्राम चैनल पे इन टॉपिक पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने होंगे। इससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और आपको पता चलेगा कि आपके वीक एरियाज कौन से हैं और आपके स्ट्रॉन्ग एरियाज कौन से हैं, ओके। तो geography एंड एथिक्स हम साथ लेके चल रहे हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं geography की। देखिए, क्लास नाइन्थ एनसीईआरटी हमने कर ली है, अब हम आते हैं क्लास टेंथ एनसीईआरटी पे। फ्रेंड्स, geography में एनसीईआरटी बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको प्राइमरी सोर्स भी मान सकते हो, ठीक है। मैक्सिमम क्वेश्चंस आपको मिलेंगे एनसीईआरटी से ही, इसलिए एनसीईआरटीज करना बहुत इंपॉर्टेंट है और इसमें भी सबसे इंपॉर्टेंट है इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी, ओके। बट उसको समझने के लिए बेस आपको कहां से मिलेगा? Class six to class tenth NCERT से, इसीलिए ये भी आपको करना जरूरी है। तो देखिए, क्लास टेंथ एनसीईआरटी, इसमें चैप्टर नंबर वन, टू एंड थ्री ये आपके टारगेट होंगे। Resources and development, forest and wild life resources and water resources. अब देखिए, केवल एनसीईआरटी को पढ़ोगे तो कंटेंट थोड़ा कम मिलेगा, इसीलिए मैं आपको बार-बार कह रहा हूं कि ये जो हमारे वीडियो है इनको आप देखिए। यहाँ पे सितेंद्र सर ने काफी अच्छे से एनसीईआरटी को और उस, उससे जुड़े जो डिफरेंट एस्पेक्ट हैं उनको UPSC की डिमांड के अकॉर्डिंग एक्सप्लेन किया हुआ है, तो इन वीडियोस को आप जरूर देखिएगा। तो ये थ्री टारगेट्स हैं, आ, ये लिंक्स हैं जो आपको मिल जाएंगे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ओके। इसके अलावा देखिए, एथिक्स भी हम लोग कर रहे हैं और अब हम फोकस कर रहे हैं केस स्टडीज के ऊपर और हमारा सोर्स क्या है, लेक्सिकन। तो देखिए, जहां तक थ्योरी की बात है कि पॉइंट कहां से मिलेंगे, तो वो पॉइंट्स आपको मिलेंगे इस बुक में से, बट इसकी प्रैक्टिस आपको करनी होगी। आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं आ, केस स्टडीज को लेके। आप आ, कोई दूसरा ऑथेंटिक सोर्स भी फॉलो कर सकते हैं, नेट पे आपको काफी सारे मिल जाएंगे, ओके। तो ब्यूरोक्रेटिकनेस, When two of your coworkers are fighting तो क्या करना चाहिए, व्हाट मेक्स अ लीडर, भाई आप IAS आईपीएस बनेंगे तो एक लीडरशिप पोजीशन वो होगी, तो उनकी क्या क्वालिटीज होती हैं, किस तरह से आप सबऑर्डिनेट्स को आपको हैंडल करना पड़ेगा, वो सब चीजें यहाँ पे मेंशन की हुई हैं। And how to get employ work, ठीक है। तो ये सारे एस्पेक्ट हैं जिनको किस तरह से डील करना है ये आपको मिलेगा लेक्सिकन में, जो फर्स्ट चैप्टर है। और फिर इन सब का यूज होता है केस स्टडीज को सॉल्व करने में। ओके, आई होप ये चीज क्लियर होगी। तो ये आपके टारगेट्स होंगे। इसके अलावा न्यूज़पेपर हमें करना है जो आपको अच्छे से पता है, खुद से भी कर सकते हैं, या फिर this is our free initiative daily news analysis, जिसके वीडियोस एवरी मॉर्निंग हमारे यूट्यूब चैनल Prepp IAS पे आपको मिल जाएंगे, आप इनको भी फॉलो कर सकते हैं। ओके, इसके साथ साथ सिंस अभी दिसंबर चल रहा है तो फिफ्टींथ जनवरी तक आप आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कर सकते हैं। उसके बाद फोकस करिए किस पे, प्रीलिम्स एग्जामिनेशन पे, उसके बाद इसको छोड़ दीजिएगा। ओके, तो खुद से भी कर सकते हैं एंड कोशिश करिए कि डेली टू और थ्री क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट कर रहे हैं। अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो this is our free initiative daily answer writing course, आप इसको फॉलो कर सकते हैं। ओके, तो friends these are the targets. And एक बार मैं फिर से आपको बता दूं कि फॉर प्रीलिम्स 2023 Prepp IAS ने काफी सारे free and paid courses launch किए हैं और ये कोर्सेज आपकी हेल्प करेंगे in cracking civil service examination prelims 2023। इनके बारे में सारी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। देखिए, प्रीलिम्स को क्रैक करने के लिए जो भी रिक्वायरमेंट है वो हम आ, आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं। आपको स्ट्रेटजी पता चलेंगी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का डिस्कशन हम लोग कर रहे हैं, सब्जेक्ट वाइज स्ट्रेटजी हम आपको बता रहे हैं, पूरा क्रैश कोर्स हम लोग करने जा रहे हैं एब्सोल्युटली फ्री। इसके अलावा most important questions, current affair के मैराथन सेशंस, काफी कुछ होगा आपके लिए। और पेड कोर्सेज भी होंगे like mentorship course and test series course, जिसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये आपके टारगेट्स हैं, इनको आप पूरा कीजिए और मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में what is your progress. So all the best, जय हिंद एंड गुड बाय।